हलो फ्रेंड्स रादी रादेश रश्रीकाल असलावलेकूंग एक बाद फिर से मौका दिया आप सभी ने यूटूब चैनल पे आप सभी को इनफर्म करने को तो काफी सारे बच्चों के कमेंट्स थें सर आप डिवलोप पर कैसे बने कौन कौन सी प्रोग्रामिंग लैंगु ठीक है तो ऐसी कौन-कौन जीस लैंगुजेस होती है जो आपको सीखनी चाहिए तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप एक डेवलोपर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले जो कॉमन है वो है पाइथन आप पाइथन सीखें पाइथन कैसे सीखें उसके लिए मैं पाइब देवलोप कर सकते हैं इसके बाद थार्ड है रूपी रूपी लेंगवज भी आपको सीखनी पड़ेगी अगर आप आते हैं एक ड्रूपर बनना चाहते हैं एंत फोर्त है चो हमारे पास वहैं SQL SQL भी आपको सीखनी पड़ेगी यह ऐसी languages नहीं जिनसे आप app programmer बन सकते हैं एक अच्छी programming कर सकते हैं ठीक है और इसके बाद जो common है सकते ज्यादा common language है वो है iOS के लिए जो कि Swift language Swift जो आपकी है वो ऐसी languages जहां से आप iOS एक app develop करते हैं iPhone company के लिए आप एक app develop करते हैं और उसको लोग use करते हैं दोस्तों मैं बता दूँ आपको अगर ये courses कर लेते हैं या ये languages आप सीख लेते हैं तो कही ना कि आपको काफी ज़्यादा earning भी होती है कि ये ऐसी languages नहीं जो programming languages हैं इनको high level language बोलते हैं और high level language की demand आजकल बहुत हैं हर एक company हर एक संस्ता इस programmer को उठाना चाहती है लेना चाहती है जहां से आप app develop कर सकते हैं और उसकी programming कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप ये languages सीखना चाहते हैं तो मुझे इस WhatsApp पे message करिएगा मैं आपको suggest करूँगा कि आप कैसे सीखें और अगर आपना career programming में ले जाना चाहते हैं तो ये language से आप जरूर सीखना बहुत इंट्रेस्टिंग है मजा भी आता है पढ़ने में ठीक हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो useful लगाओ तो वीडियो को like करना चनल को subscribe करना और bell icon दबाना बिल्कुल मत बूलना अगर आपके mind में कोई doubt है तो हमारे इस whatsapp पे number पे message करना मैं आपसे discussion जरूर करूँगा तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए जाहें